शिमधोम रेमेडीस में आपका स्वागत है अभी 17 अक्टूबर 2017 को धंतेरस है तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किसी ही राशी वाले को और कन्या राशी वाले को धंतेरस के दिन क्या करिदना चीए उस खरिदारी से पहले हम आपको बता दें कि शाम को पूजन कितने बज़े आपको करना चीए देगे धंतेरस तिथी के दिन जो पूजा का जो सूफ मुहलत है वो है शाम को 7 बच कर 19 मिनट से लेकर शाम को मतलब रात्री को 8 बच कर 17 मिनट तक जो प्रदोश काल है वो शाम को 5 बच कर 45 मिनट से लेकर रात्री 8 बच कर 17 मिनट तक है जो बिशब काल है वो है शाम को 7 बच कर 19 मिनट से लेकर रात्री के 9 बच कर 14 मिनट तक उसके बाद त्रियोदिसी तिथी जो प्रारम होती है वो है रात को 12 बच कर 26 मिनट से अभी हम आपको बताएंगे सिही रासी वाले और कन्या राशी वाले देखें सिही रासी का जो स्वामी है वो सुर्य होता है तो इस रासी के लोगों के लिए धंतेरस पर सोना खरीदना लाबदायक होता है बाकी रासियों के लिए सोना खरीदना मैं ने कभी नहीं बोला है सोना खरीदना अच्छा नहीं होता है पर सही रासियों के लिए सोना खरीदना लबता है इसके अलावा आपीतल के बरतन या सामान की खरीदारी भी कर सकते है उसके बाद है कन्या राशी अभी कन्या राशी का जो स्वामी है वो बुद्ध होता है तो धन्तेरस पर इस राशी की महिलाएं कान से पहनी जाने वाले कोई वस्तू खरी दिये जो कान का जुमका, कान की बाली वगएर अप्रुष अपने लिए किताब या कलम खरीज सकते हैं तो कन्या राशी और सिहरासी दोनों को मैंने आपको बता दिया धन्यवाद आप हमारे चनल पर सबस्क्राइब करें और अपने कमेंटे दिशिए धन्यवाद